वाराणसी के घाटों पर पोस्टर वॉर शुरू हो गया है। बीजेपी नेता Deepak Singh Rajveer ने मशहूर यूट्यूबर और Bigg Boss fame Elvish Yadav के खिलाफ पोस्टर लगाए हैं, जिनमें लिखा है, भोलेनाथ को सांप पसंद है, सांपों के जहर का सौदागर नहीं। ये सब कुछ क्यों हो रहा है, आइए जानते हैं पूरा मामला। वाराणसी के काशी विश्वनाथ मंदिर में एल्विश यादव को दिए गए VIP treatment के खिलाफ अब विरोध की आवाजें उठ रही हैं। बीजेपी नेता Deepak Singh Rajveer ने घाटों पर पोस्टर लगवाए हैं, जिनमें इस बात की आलोचना की गई है कि सांप के जहर के सौदागरों को VIP treatment नहीं मिलना चाहिए। Deepak Singh Rajveer का कहना है कि मंदिर जैसे पवित्र जगह पर ऐसे लोगों को विशेष सुविधा देना पूरी तरह गलत है। उन्होंने प्रशासन से इस मामले में जांच और कार्रवाई की मांग की है।
सावन के पवित्र माह में जहां हम लोग काशी के लोग और कांवड़ यात्री तमाम लोग लाइन लगा करके दर्शन कर रहे हैं, ऐसे में एक सांपों के जहर का सौदागर बाबा विश्वनाथ को जितने प्रेम नंदी से है उतना ही प्रेम उनको सर्प से है। तो सर्प के जहर का जो सौदागर है एल्विश यादव, जो एक यूट्यूबर के रूप में दर्शन करने आया था, जिसके ऊपर अभी आरोप है, जेल के सलाखों के पीछे से कुछ समय, समय पहले छूट के आया है। दो दिन पहले उसको ईडी ने पूछताछ की है, घंटों पूछताछ की है। उसके बाद वो किस VIP treatment में आते हैं, वो कौन सी आज़ादी की जंग में और कौन से पाकिस्तान के बॉर्डर पे गोलियां चला करके आए हैं, उनको VIP treatment दिया गया है। आम काशीवासी लाइन लगा करके अपने आराध्य का दर्शन करता है, अपने आराध्य का मत्था टेकता है, तो आखिर एल्विश यादव को कौन से श्रेणी में आते हैं, उनकी कौन सी सुरक्षा व्याप्त है कि उनको VIP treatment दिया गया मंदिर प्रशासन के द्वारा? हम इस बात का विरोध प्रकट करते हैं। हिंदुस्तान में जितने भी सनातनी लोग हैं उससे आहत हैं। हम लोग जगह जगह से सावन के पवित्र माह में अपने आराध्य के दर्शन पूजन के लिए जाते हैं। ये किसके आधार पर, ये देख सकते हैं एल्विश यादव को, उनके साथ में मुख्य अर्चक पुजारी महोदय श्रीकांत मिश्रा जी भी दिख रहे हैं। तो मैं इस बात का विरोध करता हूं कि एक सांपों के जहर का सौदा करने वाले व्यक्ति को आखिर किस श्रेणी के कौन कौन से प्रोटोकॉल के तहत VIP एंट्री दी गई है। इसीलिए हम आज पोस्टर जारी करके अपना विरोध प्रकट कर रहे हैं और प्रदेश की सरकार से यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय योगी आदित्यनाथ जी महाराज से ये मांग करते हैं कि वो सख्त सख्त कार्रवाई करें और जो लोग भी इस पे दोषी हों, चाहे वो मंदिर प्रशासन के लोग हों, अगर पुलिस प्रशासन के लोग हों, क्योंकि अंदर की दर्शन की व्यवस्था मंदिर प्रशासन की है, लेकिन बाहर चेकिंग की व्यवस्था पुलिस प्रशासन की है। तो जिस पॉइंट से गए हों उन संबंधित के खिलाफ कार्रवाई हो और इनके विरुद्ध भी मुकदमा पंजीकृत करके इनको फिर से पुनः काल कोठरी में, काला पानी में इनको भेजा जाए।
इस विवाद के बीच गुरुवार को वकीलों ने भी वाराणसी कमिश्नरेट पुलिस के आला अफसरों से शिकायत की थी। वकीलों की शिकायत के बाद एडिशनल सीपी ने इस मामले में जांच के आदेश दिए और उचित कार्रवाई का आश्वासन दिया है। गौरतलब है कि इससे पहले भी एल्विश यादव विवादों में रहे हैं। तीन दिन पहले ही ईडी ने उन्हें सांप के जहर से नशे के मामले में आठ घंटे पूछताछ की थी। ये मामला अभी शांत भी नहीं हुआ था कि अब काशी विश्वनाथ में VIP treatment देकर नया विवाद खड़ा हो गया है।